हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम कॉस्ट शीट का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करने वाले हैं। इसमें Combined Cost का क्वेश्चन है। तो जैसे कि क्वेश्चन आगे पढ़ेंगे तो समझ आएगा, पर अभी एक बैकग्राउंड क्रिएट कर रहा हूं कि लेदर है और लेदर में से हम शूज बना रहे हैं, दो अलग-अलग टाइप के शूज बना रहे हैं। तो रॉ मटेरियल एक ही है, दोनों के लिए कोई अलग-अलग रॉ मटेरियल खरीदते नहीं है। खरीदने के टाइम तो एक ही लेदर खरीदते हैं, बट सेम लेदर से हम दो अलग-अलग शेप के, साइज के शूज बना रहे हैं। तो जो रॉ मटेरियल हम कंज्यूम करेंगे वो दोनों में अलग-अलग होगा। अब मैं वर्कर हूं, मैं दोनों टाइप के शूज बनाता हूं, तो जो वेजेस मुझे मिलेगा वो तो कंबाइंड होगा, टोटल होगा। तो ये क्वेश्चन में हम वो सीखने वाले हैं कि अगर कॉस्ट जो दिया है वो Combined Cost होगा तो using some ratio, some information which is given to us, हम दोनों अलग-अलग प्रोडक्ट के कॉस्ट कैसे निकालेंगे। तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा कॉस्टिंग है और साथ में थोड़ा मैथमेटिक्स भी है। तो आइए सीखने की शुरुआत करते हैं। Messrs Bata Shoe Company manufactures two types of shoes, A and B. तो आप विजुअलाइज करिएगा A and B में भी you can visualise, एक, uh, जेंट्स का शूज है, एक लेडीज का शूज है। Production cost for the year ended were direct material 15 lakh, direct wages 8 lakh 40, production overhead 3 lakh 60. There was no WIP at the beginning और at the end of the year. यानी जितना शूज हमने बनाने का स्टार्ट किया सब हमने at the end of the year production complete कर दिया। It is ascertained that direct material in type A shoes consist twice as much as that in type B shoes. तो A हम जेंट्स के शूज अज्यूम करते हैं और B ladies का शूज अज्यूम करते हैं। तो A में जितना रॉ मटेरियल जाता है वो B के रॉ मटेरियल से डबल जाता है, ठीक है, इसको दिमाग में रखिएगा। Direct wages for B were 60% of those for type A shoes. यानी एग्जाम्पल, type A shoes बनाने में अगर 10 घंटे लगते हैं तो B बनाने में सिर्फ 6 घंटे लगेंगे। आगे, production overhead was same per pair for A and B. Administrative overhead was 150% of direct wages. Production during the year were A 40,000 pairs, out of which 36 was sold. यानी 4000 A वाले पेयर जो है वो स्टॉक में है, क्लोजिंग स्टॉक में। B 1,20,000 बनाए और 1 लाख बेचे, यानी B वाले 20,000 पेयर हमारे स्टॉक में है।
Selling cost was 1.5 rupee per pair and selling price was 44 and 28 for A and B respectively. Prepare a statement showing cost and profit. तो हमने ये फॉर्मेट बना के रखा है बेटा। अभी क्वेश्चन आपके सामने रखिएगा आप, I can not display the question also, तो क्वेश्चन आपके सामने रखिएगा, ठीक है। हमने क्वेश्चन को छोटा कर दिया ताकि स्क्रीन पे हम सिर्फ आंसर देख सकें। हम्म, एक सेकंड ना बेटा, <clears throat> ठीक है, अभी इट इज विजिबल। चलिए, तो हमने ये फॉर्मेट बना दिया है, cost sheet for the year ended. ये है कॉलम हमारा शूज ए का और ये है कॉलम शूज बी का। हमेशा बेटा कॉस्ट शीट में ना ये दो इंफॉर्मेशन सबसे पहले गैदर करो क्वेश्चन पढ़ के कि ए टाइप के कितने शूज हमने मैन्युफैक्चर किए इस साल में। तो 40,000 बनाए और क्या सब बेच दिए? नहीं ना सर, 36,000 बेचे, तो 4,000 का स्टॉक पड़ा हुआ है ए का। बी 1,20,000 बनाए और 1 लाख बेचे, ठीक है, ओके। अभी थोड़ा क्वेश्चन पे भी जाना पड़ेगा बीच बीच में। Direct Material टोटल 15 लाख रुपए का यूज हुआ है। अब दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। पहला तरीका मैं एक्स और वाई अज्यूम करके आपको सॉल्व करवाता हूं। तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि बी का एक शू का रॉ मटेरियल कॉस्ट एक्स रुपीज है। आई विल रिपीट, बी के एक शू को बनाने में एक्स रुपए का मटेरियल जाता है। तो क्वेश्चन में बोला गया था ए में बी से डबल जाता है, तो ए में अगर एक्स रुपए का मटेरियल जाता है, आई एम सॉरी, बी में अगर एक्स रुपए का मटेरियल जाता है तो ए में टू एक्स जाएगा पर पेयर। हाँ, पर pair. I will repeat one more time, B type का शू बनाने में अगर एक पेयर में एक्स रुपए का मटेरियल जाता है तो ए टाइप के शू में बी से पर पेयर डबल जाता है, तो टू एक्स का रॉ मटेरियल जाएगा। अब बच्चे यहाँ पे बहुत बड़ी गंभीर भूल करते हैं, पूछो क्या। इतना अज्यूम करने के बाद ना बच्चे लिख लेते हैं x plus two x is equal to 15 lakh. X एक है, टू एक्स दूसरा है और ये दोनों का टोटल 15 लाख। तो ये बहुत बड़ी भूल है, बहुत बड़ी भूल। इसको मैं रेड लिख देता हूँ, रेड, एकदम रेड में। क्या भूल है? तो बाबा आ, मैं अजम्पशन भी ठीक कर लेता हूं ताकि आपको पता चले मैंने जानबूझ के ये लिखा था। लेट बी इज एक्स, ये अधूरा है तो मैं पूरा अगर लिखूंगा ना थोड़ा ट्यूबलाइट होगा शायद। Let, let material cost.
per pair of B is rupees X. अभी थोड़ा क्लैरिटी आया कहाँ गड़बड़ कर सकते हैं। ये एक्स क्या है भाई, एक पेयर का कॉस्ट है। एंड मैं नीचे कॉपी कर लेता हूं ऊपर वाले को और बी के लिए लिखते हैं। तो therefore, therefore material cost per pair होना चाहिए, पेड़ क्या होता है, पर pair of A is rupees two x. ठीक है, ऊपर वाला भी करेक्शन कर लेते हैं। तो एक पेयर का एक्स है बाबा और एक पेयर का टू एक्स है। अब पूरे साल में ए बनाए कितने आपने, तो सर ए हमने फोर्टी थाउजेंड बनाए। अच्छा, तो forty thousand into two x ये हमारा ए का कॉस्ट होगा, प्लस बी कितने बनाए सर, बी वन लाख ट्वेंटी बनाए, तो बी का कॉस्ट होगा one lakh twenty thousand into x. तो आपका टोटल मटेरियल कॉस्ट कितना हुआ, eighty thousand x plus one lakh twenty thousand x, that is two lakh x, which is equal to, question में दिया है मटेरियल कॉस्ट पंद्रह लाख रुपया, तो two lakh x is equal to fifteen lakh and therefore x is seven point five, two x is fifteen. तो अभी x क्या है बेटा, x एक पेयर का है और हमने <clears throat> b कितने बनाए, एक लाख बीस हजार, <coughs> सॉरी, तो one lakh twenty thousand into seven point five gives you nine lakh. तो b का मटेरियल कॉस्ट आपको मिल गया नाइन लाख, फिफ्टीन लाख टोटल है, b का नाइन है, तो a का सिक्स लाख यहाँ पे आप लिख सकते हो। अगर आप चाहें तो पर यूनिट का कॉलम भी बीच में बना सकते हो, वैसे कोई जरूरी नहीं होता है। अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिकली पर यूनिट पूछा है तभी वो कॉलम बनाना होता है। अगर आपने एक्स्ट्रा बना लिया तो उसके मार्क्स कटते नहीं है बेटा, ठीक है। अब ये मुझे लगता है थोड़ा लॉन्ग कट है, आई विल रिपीट, ये जो एक्स वाला सिस्टम है ना, दो I know you are obsessed with x, all types of x, तो ये मुझे लगता है थोड़ा बोरिंग सा सिस्टम है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इजी तरीका है, क्या मैं बताता हूं। तो रेशियो ऑफ प्रोडक्शन, ए हमने कितने बनाए, चालीस हजार बनाए, और बी कितने बनाए, वन लाख ट्वेंटी। तो प्रोडक्शन का जो रेशियो है वो वन इज टू थ्री है। कंजम्पशन का रेशियो क्या है, तो कंजम्पशन का रेशियो टू इज टू वन है। क्यों भाई, अगर इधर एक रुपए का खर्चा होता है तो इधर डबल खर्चा होता है, क्वेश्चन में ही बोला है, तो इधर रेशियो ऑफ कंजम्पशन लिखा। और अभी हम प्रोडक्ट लेंगे, यानी ये वन इंटू टू टू होता है, थ्री इंटू वन थ्री होता है। तो मेरा जितना भी मटेरियल कॉस्ट हुआ है पूरे साल में, which is पंद्रह लाख इन दिस केस, वो पंद्रह लाख को मैं टू इज टू थ्री में एलोकेट कर दूंगा, तो मिल गया छह लाख और नौ लाख, है ना, सॉलिड शॉर्टकट।
तो ये एक्स की मगजमारी करने का क्या जरूरत है भाई, लॉजिक लगाएं। तो एक और बार लॉजिक समझाते हैं। फाइनली मेरा ए में और बी में खर्चा कितना होगा वो दो चीज पे डिपेंडेंट है। पहली चीज कि मैं कितनी क्वांटिटी बना रहा हूं और दूसरी चीज हर क्वांटिटी में कितना लेदर लग रहा है। तो दोनों के प्रोडक्ट का ratio will be the cost consumed for A as well as B. I hope the thing is clear to you. अगर आपको एक्सपेरिमेंट करना है तो वीडियो को यहां पे पॉज करो, वेजेस में आप खुद ट्राई करो मेरे वाले मेथड से और फिर कंटिन्यू करो वीडियो, ताकि आपको पता चले कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया है, दिमाग में एकदम घुस गया है कि नहीं घुसा है। ठीक है, तो I hope आपने वीडियो पॉज किया होगा, ट्राई किया होगा एंड फिर अभी आगे बढ़ रहे हैं। तो आगे क्या लिखा है पढ़ते हैं वेजेस के बारे में। तो वेजेस के लिए लिखा हुआ है कि बी में जो खर्चा होता है वो ए का 60% है। तो अब मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं अभी एक्स वाला सिस्टम नहीं कर रहा हूं, वो आपके ऊपर छोड़ा। हाँ, तो मैं इधर आ गया और मैंने अज्यूम किया। अज्यूम क्या करना है, तो दिया हुआ है रेशियो ऑफ प्रोडक्शन क्या है, वन इज टू थ्री है, और रेशियो ऑफ टाइम, टाइम कितना है, अगर इधर एक घंटा लगता है तो इधर पॉइंट सिक्स लगेगा। अच्छा, कोई बच्चा बोलता है सर आपको कैसे पता इधर एक लिखना है? बेटा कुछ भी लिख, इधर अगर मेरे को दस घंटे लिखना है लिखो दस घंटे, तो फिर ये छह घंटे होगा, है कि नहीं? तो रेशियो की बात है, फिगर नहीं प्रॉब्लम है, कुछ भी लिख सकते हो आप, ठीक है, पर रेशियो में गड़बड़ नहीं कर सकते हो। तो हम वापस आ गए one is to one point six, यानी अगर इसमें एक घंटा लगता है तो इधर पॉइंट सिक्स। अब प्रोडक्ट निकालेंगे one into one one, three into point six one point eight, यानी मेरा वेजेस का जो टोटल खर्चा है, वेजेस का टोटल खर्चा कितना है बेटा, वेजेस का टोटल खर्चा एट लाख फोर्टी थाउजेंड है क्वेश्चन में। तो एट लाख फोर्टी थाउजेंड को मैं one is to one point eight में डिवाइड करूं तो one plus one point eight two point eight होता है। Eight lakh forty thousand divide by two point eight that is three lakh, तो one is three lakh and into two point eight that is into one point eight that is five lakh forty. तो मेरा ए का वेजेस हो गया थ्री लाख और बी का वेजेस हो गया फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। ठीक है, ये बीच में आ रहा हूं मैं, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है मटेरियल और वेजेस। अब थर्ड देख रहे हैं, थर्ड क्या है, मटेरियल और वेजेस को पहले ऐड कर देते हैं तो क्या मिलता है बेटा, प्राइम कॉस्ट मिल जाता है। Direct material plus direct wages you get prime cost. अब आते हैं नेक्स्ट चीज पे, production overhead was the same per pair for A and B. तो अब ये तो सबसे सिंपल हो गया भाई, क्या सिंपल हुआ अभी बताते हैं। तो ये थर्ड वर्किंग नोट है।
तो ratio of production one is to three है, ratio of usage one is to one है, सेम पर पेयर बोला है, सेम पर पेयर बोला है, सेम ऐसा नहीं बोला है, पर पेयर वर्ड पढ़ना जरूरी है। यानी वन इज टू थ्री में मुझे टोटल कॉस्ट को एलोकेट करना पड़ेगा। 3,60,000 टोटल फैक्ट्री OVERHEADS है, वन इज टू थ्री में डिवाइड करेंगे तो नाइन्टी इज टू टू सेवेंटी होगा। तो ये मुझे मिल गया प्राइम कॉस्ट में फैक्ट्री ओवरहेड ऐड कर दिया तो कॉस्ट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस्ड आ गया। ठीक है, अब आते हैं क्लोजिंग स्टॉक पे। तो 9,90,000 और 17,10,000 ये कॉस्ट है। क्लोजिंग स्टॉक का जो वैल्यू है वो हमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे लेना होता है। क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू हमें लेनी होती है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे। तो हमने इधर एक वर्किंग नोट बनाया है, ये रहा, ये रहा। कॉस्ट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस 9,90,000 और 17,10,000। यूनिट्स कितने बनाए, 40,000 और 1,20,000। तो कॉस्ट पर यूनिट मिलेगा आपको, इससे डिवाइड करोगे 990 डिवाइड बाय 40, you will get 24.75। यानी ए टाइप का एक शूज बनाने का मेरा खर्चा जाता है 24.75 और बी एक पेयर बनाने में मेरा खर्चा जाता है 14.25। ए का स्टॉक है 4000, तो ये दोनों मल्टीप्लाई करेंगे 24.75 इंटू 4000। बी का स्टॉक है 20,000, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा two lakh eighty thousand, eighty five thousand. Okay, ये 99,000 और ये टू लाख एटी फाइव थाउजेंड। ये मेरा हुआ closing stock of finish goods. अब आते हैं कॉस्ट शीट पे वापस। तो ओपनिंग स्टॉक तो था नहीं कुछ क्वेश्चन में, लेस क्लोजिंग स्टॉक हमने माइनस कर दिया, तो ये आ गया cost of goods sold. Nine lakh ninety is the cost of goods that I produced और 891 and 1425 is the cost of goods that I sold. अब एडमिन OVERHEADS, एडमिन OVERHEADS बोला गया है 150% ऑफ वेजेस है। हमने आपको बताया है कि हम इसे अज्यूम कर रहे हैं कि ये जनरल OVERHEADS है। आप इसका एक नोट लिखोगे कि ये जनरल OVERHEADS है। ऑल्टरनेटिवली आप उसे, अ, इधर सीओजीपी के पहले भी ऐड कर सकते हो। इन that case जो कैलकुलेशन है वो चेंज हो जाएगा, but I would not advise, मैं सीधा रिपीट करूंगा, आप अज्यूम करें कि ये जनरल OVERHEADS है और इसका एक नोट लिख लीजिए। तो 150% ऑफ वेजेस, यानी वेजेस है मेरा 3 लाख, उसका 150% फोर एंड हाफ लाख, फाइव लाख फोर्टी उसका 150% इज एट लाख टेन थाउजेंड। फिर है सेलिंग कॉस्ट इज 1.5 पर पेयर सोल्ड, पर पेयर सोल्ड। तो ए हमने बेचा है 36,000 इंटू 1.5 करोगे तो 54,000 आएगा। बी हमने बेचा है 1 लाख इंटू 1.5 करोगे तो वन एंड हाफ लाख आएगा। ये तीनों को जब हम ऐड करते हैं, cost of goods sold, admin और एस एन डी, तो हमें कॉस्ट ऑफ सेल्स मिलता है।
दोनों का। क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस दिया गया है, ए का सेलिंग प्राइस है 44 और बी का सेलिंग प्राइस है 28। तो ये जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 36,000 यूनिट्स इंटू 44, तो ये आपको फिगर मिलेगा। और 1584 माइनस 1395, ये 189 आपका बैलेंसिंग फिगर होगा प्रॉफिट। सिमिलरली 1 लाख यूनिट्स आपने बी के बेचे हैं, मल्टीप्लाइड बाय 28 सेल वैल्यू आएगा और उसमें से 2385 माइनस करोगे तो प्रॉफिट आएगा। ओके, सो आई होप आप इस वीडियो के द्वारा ये क्वेश्चन समझ पाए होंगे। Combined Cost शीट का क्वेश्चन है, आपको तीन चीज करनी है जो हर वीडियो में बोलते हैं पर आप करते नहीं हो, तो I request you to do it. Number 1, आपको, अ, लाइक करना है वीडियो को। सेकंड, आपको सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को if you have already not done so far. And third, आपको शेयर करना है आपके फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much, all the best, take care, bye bye.